हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर SAIL Bhilai result के अंतर्गत अपडेट आ रहे थे और दोस्तों आज के डेट में बड़ी अपडेट आ रही है आप लोगों के लिए कि आप लोगों का जो ऑफिशियल रिजल्ट है वो घोषित हो चुका है। और दोस्तों आप सेल के ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर देख सकते हो और साथ ही साथ इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो लिंक पे क्लिक करके आप उस रिजल्ट को देख सकते हो, अपना रिजल्ट कि आपका उसमें हुआ है या नहीं हुआ है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको सारा डिटेल मिलेगा कि आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो कहाँ होगा, कौन से कौन से दस्तावेज आपको ले जाने होंगे। तो दोस्तों वीडियो बने रहिए, वीडियो को पूरा जरूर देखिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों में इसको ज़्यादा से ज़्यादा Share कर दिए ताकि सब लोग इससे अवगत हो जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए दोस्तों हमें ऑफिशियल वेबसाइट से जो रिजल्ट है आपका वो हमने डाउनलोड कर लिया है और रिजल्ट में आपको डायरेक्टली दिखाते हैं कि कितने लोगों का चयन हुआ इसमें और सारा डिटेल दिखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों डायरेक्टली हम चलते हैं अब पीडीएफ में जो रिजल्ट का है। सो फ्रेंड्स, ये आप लोग देख रहे हो ये आपका ऑफिशियल रिजल्ट है steel authority of India limited Bhilai steel plant Bhilai district Durg Chhattisgarh. तो दोस्तों यहाँ पर देख रहे हो डेट ऑफ इशू 5/11/2020 के डेट में ऑफिशियल वेबसाइट में इशू हो गया था। और उसके बाद दोस्तों आप देखते हैं तो candidate with following application number has been provisionally selected for different post against advertisement number BSP 30 recruitment 1920 dated 3/10/2009। तो दोस्तों इस नोट डेट में आपका नोटिफिकेशन जारी हुआ था और ये आपका प्रोविजनली लिस्ट है और ये आपका प्रोविजनली सिलेक्टेड कैंडिडेट का लिस्ट है। और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो देखिए यहाँ नोट में लिखा हुआ है तो in order to avoid large group of gathering due to COVID-19 pandemics, pre-employment medical examination is being done in a phased manner. तो दोस्तों आपको फेज्ड बाय फेज आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। ये आपका nd phase का रिजल्ट है। और दोस्तों आगे बढ़ते हैं, notice for pre employment medical examination for the remaining post will be issued in in phases. Candidate are requested to check the sail career portal. तो दोस्तों आपको बताया जा रहा है कि जिन कैंडिडेट का इसमें नाम नहीं है या रोल नंबर नहीं है तो दोस्तों आप लोग को हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है। इसका अगला फेज में जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट में जारी किया जाएगा तो आपको हमारे चैनल के माध्यम से सूचना दे दी जाएगी। तो अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा फेज बाय फेज रिजल्ट आ रहा है, यानी जैसे कोविड नाइन्टीन का पूरे हर जगह दुनिया में महामारी चल रहा है दोस्तों और लगातार केसेस बढ़ रहे हैं, तो दोस्तों इसकी रोकथाम के लिए, इसके थोड़ा बचने के लिए सेल क्या है कि एक लगातार एक ही बार सबको नहीं बुला रहा है, बारी बारी से फेज बाय फेज बुला रहा है। तो आप लोग को बिल्कुल हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है, आप लोग तैयार रहिए। आपका एग्जाम अच्छा गया, आपने सारा करेक्शन कर लिया होगा कितने मेरे मार्क्स आ रहे हैं। अगर आपका मार्क्स कट ऑफ के ऊपर आ गया है तो आप लोगों को बिल्कुल ही चिंता करने की जरूरत नहीं है। और दोस्तों यहाँ इंपॉर्टेंट नोट में देखिए क्या लिखा हुआ है, तो all candidate have been undergo कोविड नाइन्टीन टेस्ट। तो दोस्तों आपको कोविड नाइन्टीन टेस्ट का टेस्ट कराना पड़ेगा, ठीक है। This test is to be taken at your residing place on your own cost. तो दोस्तों ये आपको जो टेस्ट है वो अपने से कराना होगा, अपने खर्चे पर, preferably 72 hour prior to the departure. यानी दोस्तों आप वहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल के लिए जाओगे उससे बहत्तर घंटे के पहले का टेस्ट रिपोर्ट होना चाहिए। The COVID-19 negative certificate is to be produced at the time of arriving for pre-employment medical test at Bhilai. और दोस्तों आप जैसे यहाँ पर जाओगे मेडिकल टेस्ट के लिए भिलाई में, तो उस वहाँ पर आपको दोस्तों ये सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करना होगा कि आप कोविड नाइन्टीन टेस्ट में निगेटिव है, और आपका अगर पॉजिटिव हो गया तो दोस्तों आपको मेडिकल टेस्ट हो सकता है देने नहीं मिलेगा। और उसके बाद देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, तो direction to be followed by the selected candidate in view of the COVID situation is also uploaded in the website. अब दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि क्या-क्या डायरेक्शन फॉलो कर रहे हो कैंडिडेट के, तो उसका जानकारी आपको लेना है तो आप सेल की ऑफिशियल वेबसाइट में जाइए, आपको पूरा डिटेल देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों आते हैं प्रोविजनली सिलेक्टेड कैंडिडेट के बाद लिस्ट के बारे में। तो यहाँ देखिए दोस्तों, provisionally short listed candidate after online test 21/1/2020 and skill test held from 3/3/2020 to 7/3/2024 pre employment medical examination in the second phase. तो दोस्तों जैसे आपको बता चुके हैं ऑलरेडी, ये आपका सेकेंड फेज का रिजल्ट है और ये आपका एग्जाम डेट हुआ था कब, तो इक्कीस एक, इक्कीस जनवरी का डेट में आपका एग्जामिनेशन हुआ था और इसका स्किल टेस्ट हुआ था दोस्तों 3 मार्च से लेकर 7 मार्च के बीच में इसका स्किल टेस्ट हुआ था। तो उन्हीं लोगों का यहाँ पर रिजल्ट है। और दोस्तों फ्रेंड सबसे पहला पोस्ट जो आपका आता है वो आपका है operator cum technician trainee electrical. तो दोस्तों यहाँ एप्लीकेशन है कैंडिडेट का और उसके बाद किस डेट में आपका एक वहाँ मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और आपका रिपोर्टिंग टाइम, तो सारा कुछ देखने को मिलेगा। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो देख सकते हैं टोटल इस पोस्ट में टोटल अभी जो सिलेक्शन हुआ है वो आपका है 38। तो दोस्तों 38 लोगों का सिलेक्शन हुआ है operator cum technician trainee electrical में। और उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला पोस्ट आता है आपका operator cum technician trainee chemical. तो दोस्तों केमिकल में टोटल 2 लोगों का चयन हुआ है। यहाँ देख सकते हो कैंडिडेट का एप्लीकेशन नंबर है और उसके बाद सारा डिटेल आपको देखने को यहाँ मिलेगा। और उसके बाद दोस्तों अगला पोस्ट आता है आपका operator cum technician trainee instrumentation. तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं आप टोटल इसमें बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ टोटल जो नंबर ऑफ कैंडिडेट सिलेक्शन हुआ उसमें तो टोटल यहाँ पर 2 ही लोगों का सिलेक्शन हुआ है। अब अगला पोस्ट आता है हमारा Operator cum technician trainee electronics. तो दोस्तों यहाँ पर टोटल आठ लोगों का सिलेक्शन हुआ है और उसके बाद नेक्स्ट पोस्ट आता है हमारा operator cum technician trainee metallurgy. तो दोस्तों यहाँ देख सकते हो काफ़ी लोगों का सिलेक्शन हुआ है और टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट की यहाँ बात करते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ देख सकते हो आप टोटल चौंतीस लोगों का सिलेक्शन इसमें हुआ है। अब अगला पोस्ट आता है हमारा जिसमें बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया था, operator cum technician training mechanical. तो, तो दोस्तों यहाँ देख सकते हो बहुत सारे कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ, टोटल सैंतीस लोगों का इसमें सिलेक्शन हुआ और ये आपका सेकेंड फेज का रिजल्ट है। इसके बाद दोस्तों थर्ड फेज का रिजल्ट भी वेबसाइट में जल्द से जल्द आएगा, तो लगातार वेबसाइट में देखते रहिए। साथ ही साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि लगातार जैसे ही रिजल्ट आपके वेबसाइट में आए आपको देखने को मिल जाए। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों इसी नोटिफिकेशन में। तो देखिए दोस्तों यहाँ क्या लिखा है, candidate have to be report for the medical examination at least one day prior to the date of medical examination mention at the venue given venue. तो दोस्तों ये जो अपडेट है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिस डेट में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा उससे एक दिन पहले आपको वहां सूचित करना होगा कि नेक्स्ट डेट में हमारा मेडिकल होने वाला है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो आगे देखिए तो क्या लिखा हुआ था, कॉन्टैक्ट पर्सन और आपका रिपोर्टिंग वेन्यू। देखिए दोस्तों यहाँ क्या लिखा हुआ, तो इसी एड्रेस पे आपको वहां पर मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और उसके पहले दोस्तों आपको जो वहाँ के सीनियर मैनेजर है एचआरडी के, जिनका आप मोबाइल नंबर भी देख सकते हो, तो इनसे आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा। सुभाष भाई पटेल सीनियर मैनेजर एचआरडी, और इनका रोल आप मोबाइल नंबर देख सकते हो, तो इनसे आप कांटेक्ट कर सकते हो अगर आपकी कोई क्वेरीज है। और उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं रिजल्ट में क्या लिखा हुआ है, तो shortlisted candidate are advised to report empty stomach on the day of medical examination as per schedule date time and venue. तो दोस्तों आपको जो आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा उसके लिए आपको खाली पेट जाना होगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं तो no separate call letter for pre employment medical examination in hard copy will be issued. तो दोस्तों आपके लिए कोई हार्ड कॉपी इशू नहीं किया गया है कि आपको सूचित किया जाएगा, ठीक है। अगर आपका इसमें रोल नंबर है तो आपको वहां जाना ही पड़ेगा। Candidate are required to bring following document at the time of reporting for pre medical examination. तो दोस्तों आपको कौन से कौन से दस्तावेज वहाँ प्रस्तुत करने होंगे, तो यहाँ देख सकते हो पूरा लिस्ट। आप चाहो तो दोस्तों इस वीडियो को यहाँ पर पॉज कर लो और डिटेल में आप देख सकते हैं कि कौन से कौन से दस्तावेज ले जाने होंगे। तो मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ में आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आता है आपका पासपोर्ट साइज का दस फोटोग्राफ आपको ले जाने हैं जो आपने अपलोड किए थे सेम टू सेम। उसके बाद original and self attested photocopy of valid photo ID, जैसे आपका आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, तो दोनों में से कोई एक ले आ सकते हो। उसके बाद two character certificate from different gazetted officer of central state government. तो दोस्तों आपको अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट ले जाना होगा जो कि अभी प्रमाणित हो सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के किसी भी गेजेटेड ऑफिसर से। और उसके बाद release order from present employer in case of candidate working in central state government department PSU autonomous body. तो दोस्तों आप कहीं काम करते हो अगर तो वहाँ से आपको रिलीज लेटर भी ले जाना होगा। और उसके बाद नंबर फाइव में if belong to S T, S C, O B C, non creamy layer, P W D, E W S category, a certificate in proof of one belonging to S T. तो दोस्तों यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि अगर आप एस टी, एस सी या O B C non creamy layer में आते हो और उसके बाद आप अगर P W D, E W S category में आते हो तो आपको अपने जो सर्टिफिकेट है वो आपको प्रस्तुत करना होगा और आपको लेटेस्ट वहाँ प्रोड्यूस करना होगा। तो इसका ध्यान रखिएगा दोस्तों कि आपके पास ये सारे सर्टिफिकेट मौजूद होना चाहिए, कोई एक मिसिंग नहीं होना चाहिए। अगर आपका मिसिंग हो जाता है तो हो सकता है कि आपको मेडिकल टेस्ट हो ही ना और आपको आगे बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। तो सारे दस्तावेज आप इकट्ठा कर लीजिए और सारे दस्तावेज इकट्ठा करके ही आपको जाना होगा। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, तो in absence of any document candidate will not be allowed for medical examination. तो जैसे दोस्तों मैंने बताया कि आपको सारे दस्तावेज लाने हैं, अगर आपके पास कोई मिसिंग आ जाता है तो आपको मेडिकल एग्जामिनेशन में वहाँ बैठने नहीं दिया जाएगा। Please note that candidate of the candidature of the post is provisional and subject to medical fitness for the post. Verification of document, certificate and fulfilling the eligibility criteria as stipulated in our advertisement. तो दोस्तों आप देख लीजिएगा एडवर्टाइजमेंट में कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको ले जाने हैं, वहाँ पर भी पूरा जिक्र है, तो आप उसको भी फॉलो कर सकते हो। Bhilai steel plant reserve the right to cancel, postpone the medical examination और change the time, date, venue for the medical examination. Facility for shared hostel accommodation will be provided by Bhilai steel plant. Joining formalities shall be take place immediately after medical examination subject to medical fitness. The candidate should come prepared accordingly. तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि आपको मेडिकल एग्जामिनेशन के जस्ट बाद ही आपको ज्वाइनिंग की न्यूज़ दे दी जाएगी और साथ ही साथ आप अकोमोडेट कर सकते हो वहाँ के जो हॉस्टल है भिलाई स्टील प्लांट के, तो वहाँ अकोमोडेट कर सकते हो। तो दोस्तों आपको पूरी तैयारी के साथ जाना है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या लिखा हुआ था, in case of any clarification candidate may contact recruitment section at. तो दोस्तों यहाँ पर आपको किसी प्रकार कोई क्लैरिफिकेशन चाहिए तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो या फिर यहाँ पर अपना ईमेल सेंड कर सकते हो, ये आपका ईमेल आईडी है। और आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, तो आगे दोस्तों देखिए क्या लिखा हुआ, तो आपको करेक्टर सर्टिफिकेट, तो दोस्तों यहाँ देखिए कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको प्रस्तुत करना होगा। तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट आप इस पेज का दोस्तों प्रिंट आउट ले लीजिए और इसको पूरा भर लीजिए और उसके बाद किसी भी गजेटेड ऑफिसर से साइन मोहर आप करवा लीजिए और उसके बाद यहाँ ले जा सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा पूरा रिजल्ट आपका सेकेंड फेज़ का, और इसके बाद जैसे ही थर्ड फेज का रिजल्ट आ जाएगा तो आपको हमारे चैनल के माध्यम से सूचित कर दिया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा Share कर दीजिए और हमारे चैनल पर ज़रूर से ज़रूर बने रहिए। साथ ही साथ दोस्तों आप हमारे Official Telegram group से जुड़ सकते हैं, जहां पर हज़ार से ऊपर लोग जुड़े हुए हैं और हर प्रकार की बेनिफिट ले रहे हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।